दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है विनंदन है आपके अपने यूटूब चैनल आरेन इंस्ट्यूट लहबाद में दोस्तों तुम्हें पर देख पा रहे हैं आज एक बार फिर आपके समक्षबात करने वाले हैं यूपी SI 9534 भरती परिक्षा पर दोस्त इसके संदरो में एक महतुपूरूड अपडेट निकल करा रही है आप देख पार हैं लिखा जा रहा है कोर्ट केस अपडेट बिल्कुल आप सभी को पता है कि 9534 का जो मामला है वह कहीं ना कहीं कोर्ट में पेंडिंग पड़ा हुआ है लगातार इस पर डेट पे डेट जो है जारी की ज जा रही है आपके इस को कोर्ट केस की सुनवाई इस देट को होगी और इसके संदरोप में लगातार अब्यर्थियों का जो मन है वह कहीं ना कहीं बिचलित होता हुआ जा रहा है नीचे आप देख पा रहे हैं लिखा जा रहा है यूपी एसाई 9000 जो यूपी एसाई के सभ ठेक है तो कहीं ना कहीं अगर जो भी मामला कोर्ट में जाता है वह कोर्ट के अधीन हो जाता है कोर्ट का जैसा निर्ड़य आता है उसी के परिप्रिच में सब कुछ करना पड़ता है लिखा जा रहा है यूपी एसाई के साथ ही निरास बिल्कुल कहीं ना कहीं यह निरासा जनक बाते होती है कि अगर कोड के द्वारा डेट पे डेट आपको दी जा रही है आपका सबसे चादा कोमेंट आता है कि आकिरकार भाया जो डेट पे डेट दी जा रही है उसका क्या कारण हो सकता है क्या परिक्षा रद हो सकती है कि नहीं हो सकती हैं इस पर हम चर्चा करेंगे और medical की बार संपूर्ड process क्या क्या हो सकता है इस पर भी और joining later कब मिलेगा इस पर भी हम चर्चा करेंगे यानि आप जितने भी मुद्दे हमारे चर्चा के हैं सभी को आप देख पारें विडियो सुरू करने से पहले मैं निवेदन आप सभी से करना चाहूंगा कि अगर चैनल पर पहले बार विजिट किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब यूट किजिगा चलिए हम सबसे पहले इस code case की update से आपको रूबरू कराते हैं देखे आपकी समक्ष अबडेट लगा है आप देख पार हैं साब कुछ चीज़ें यहां लिखी गई है ठेक हैं चलिए यहां जो है first hearing date आपके पास दी जा रही है जो next hearing date आपकी समक्ष लगी है आप इसमें देख पार हैं 5 दिसंबर को फिर से आपकी UPSI 9534 मामले की सुनव रखे गई हैं देखे यहां लिखा गया है case listed on court number 8 में bench ID 3012 दे गई है और serial number 103 पर आपकी सुनवाई 5 दिसंबर को कराई जाएगे ठीक हैं कोरम यहां देखे आलोक मातुर लिखा गया है सबकुष bench type आपका दिया गया है single bench में आपकी सुनवाई होगी सबकुष आपके समक्ष court case update हम आपको दिखा पारे हैं 5 तारीक का आप इंदजार करें उमेद यही है कि आपके समक्ष एक बहतर परिड़ाम निकल कर आएगा च मैंने अगर कहा जाएं अगर आप सोच रहें कि परिच्छा रद हो सकती है तो बिल्कुल यहां नहीं हो सकता परिच्छा आपकी रद नहीं होगी भले ही आपका जो इस भरती परिच्छा में fraud किये हुए हैं उनके खिलाब अलग से action लिया जाए लेकिन जहां तक सवाल है प उसके लिए तैयारी में लग जाए चलिए आगे लिखा जा रहा है मेडिकल के बाद संपूर्ड प्रोसेस देखिए मेडिकल तो फिलाहल आपका वरतमान समय में अगर हम बात करें तो वह अपने प्रोसेस में चल रहा है लेकिन अगर बात किया जाए आप पहुँछ रहते म आपका मेडिकल के बाद और आगे का क्या प्रोसेस हो सकता है तो देखिए मैं आप सभी से कहना चाहूंगा मेडिकल के बाद संपूर्ड प्रोसेस यह कूर्ड केस वाल होता है जैसे है court case का final decision आता है उसके बाद का जो भी process होगा आपकी समख्च जो है inform किया जाएगा फिलहाल के लिए जब तक court में मामला आपका पड़ा है तब तक भले ही आपका medical ये करा ले जा रहे हैं लेकिन आगे का कोई भी process ये नहीं कर पाएंगे ठीक आगे जोइनिंग लेटर संबंधित जोइनिंग लेटर कब तक मिलेगा देखे यह कहना बिल्कुल मेरे लिए मुस्किल है कि अगर आप जोइनिंग के बारे में पूछ रहे हैं तो जोइनिंग आपकी कब तक करा ले है ठीक है आसा करते हैं देगी जानकारी से आप संतुष्ठ होंगे प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा सेर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो समाब करते हैं थैंक्स धन्यवाद